जय माता की मेरे प्यारे दोस्तों, welcome your channel Magical Moms Diary. और आज हम बात करेंगे कि 26 मई 2021 को साल का पहला Chandra grahan लग रहा है। तो प्रेग्नेंट लेडी जो garbhvati mahila हैं वो क्या करें क्या ना करें जिससे कि उनको फ़ायदा मिले, कोई नुकसान ना हो। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन की बटन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन में आ जाए। और एक बात, वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को फुल वॉच करें जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिले। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। 26 मई 2021 साल का पहला Chandra grahan है जो कि पूर्णिमा तिथि को घटित होती है। Chandra grahan से मानव जीवन प्रणाली में काफ़ी बदलाव देखने को मिलते हैं। ये परिवर्तन अच्छे बुरे दोनों तरह के ही हो सकते हैं। अगर वही वैज्ञानिक तरह से देखें तो ग्रहण एक खगोलीय घटना है। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तब Chandra grahan होता है। 26 मई को लगने वाला Chandra grahan खग्रास Chandra grahan है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को पूरी तरह ढक लेगी और लेकिन वह Chandra grahan भारत में उपछाया के रूप में दिखाई देगा। उपछाया में चंद्रमा पृथ्वी को पेंड्रो से होकर गुजरता है। इस समय चंद्रमा से पड़ने वाली दूर की रोशनी कटी या धुंधली सी दिखाई देती है। इस Chandra grahan में चंद्रमा मटमैला सा दिखाई देता है। 26 मई दोपहर दो बज के सत्रह मिनट को शुरू होगा और शाम के सात बज के उन्नीस मिनट में Chandra grahan समाप्त होगा। Chandra grahan की कुल अवधि पाँच घंटे है। आपको पता ही होगा कि जब Chandra grahan स्टार्ट होता है तो उसके नौ घंटे पहले ही से सूतक काल शुरू हो जाता है। तो सूतक काल से ही आप सभी को सावधानियां बरतनी होंगी। जो गर्भवती स्त्रियां हैं Chandra grahan के सूतक काल से ही गेरू लगा के रखें पेट में और अपने स्तन में गेरू लगा लें और कोई भी धार धार नुकीली चीज़ों का उपयोग ना करें। कोई भी सब्जी वगैरह कटिंग ना करें और कुछ भी हाथ से ना तोड़ें। वैसे तो हमारे यहाँ ये उपछाया है, पर फिर भी मैं कहूँगी कि आप इन चीज़ों को फॉलो करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। अब लोग गर्भवती स्त्रियाँ पूछती हैं क्या खा सकती हैं कि नहीं, तो देखिए Chandra grahan के दौरान या कोई भी ग्रहण होता है तो खाना वर्जित होता है, मतलब खाना नहीं खाना चाहिए, सोना नहीं चाहिए। पर गर्भवती स्त्रियाँ को ज़्यादा देर भूखा नहीं रहना होता है, इसलिए आपको सूतक काल के पहले से ही अपने सारे खाने और जो पानी पीने वाला है उसमें तुलसी दल डाल लें। तुलसी के जो पत्ता होता है पहले से तोड़ के रख लें और उसको अपने खाने और पानी में डाल लें।
और उस खाने का और उस पानी का सेवन करें जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और सोना नहीं है, आपको ग्रहण के दौरान सोना नहीं है। आपको क्या करना मैं ये बताऊंगी। देखिए, जो मैंने अपने प्रेगनेंसी के दौरान किया था, जब मैं प्रेग्नेंट थी तो मेरे समय में काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा ग्रहण पड़े थे, दो तीन तीन चार इस तरह से ग्रहण पड़े थे। तो मैं और बहुत मतलब ज़्यादा वाले असरदार वाले ग्रहण थे। तो मैंने कुछ नियमों का पालन किया था जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, आपको लोहे वाला गेट अगर आपके घर में है तो उसको नहीं छूना है। आपको अपने गेट कमरे के जहाँ पे आप रहेंगी, आप उस कमरे के गेट में स्वास्तिक बना दें लाल गेरू से और फिर उस कमरे में बैठ जाएं। आपको वो कमरा चूज़ करना है जिसमें बाहर की कोई रोशनी ना आए, क्योंकि ग्रहण के दौरान जो बाहर की रोशनी आती है वो ही आपको इफ़ेक्ट करती है, आपके बच्चे को इफ़ेक्ट करती है। तो आपको क्या करना है कि ऐसा कोई कमरा चूज़ करना है जहाँ पे पर्दे वगैरह सब लगे हों, जहाँ बाहर की रोशनी नहीं आती हो। उसके बाद में अगर आपके घर में माला हो तो आप माला लेके बैठ जाएं, या नॉर्मली आप अपने उंगलियों फिंगर से आप जो भगवान का नाम जपती रहें, जो भी आप भगवान का नाम जपती हैं। पर मैं आपको सलाह दूंगी कि आप उस मंत्र का जाप करें जो मैंने अपनी प्रेगनेंसी के दौरान किया था। और वो मंत्र जब कयाधु के गर्भ में प्रहलाद जी थे तब उन्होंने किया था, जो कि नारद मुनि ने बताया था। तो मैं उसी मंत्र का जाप करती हूँ। हर प्रेगनेंसी में मैंने उसी मंत्र का जाप किया है और भगवान की कृपा से मेरे बच्चे स्वस्थ हुए हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, जबकि इतने बड़े-बड़े ग्रहण पड़े थे। तो आपको मैं वो मंत्र बता रही हूँ, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आपको इस मंत्र का जाप करना है। फिर इस तरह का जब तक आप कर सकती हैं आप करिए, क्योंकि वैसे भी ग्रहण के दौरान कोई काम नहीं करना होता गर्भवती स्त्रियों को। तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आप बैठे-बैठे, आपके घर में माला है तो आप इसी मंत्र का जाप करते रहिए, तो आपका जो बच्चा है वो बहुत बुद्धिमत्ता निकलेगा, बहुत बुद्धि का तेज होगा, भाग्य का तेज होगा और उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो सकती है, क्योंकि आप उस समय भगवान का जाप कर रहे होते हैं। ग्रहण के दौरान हर पंडित, हर जोशी यही कहता है कि आपको भगवान का जाप करना चाहिए, जिससे कि आपके कष्टों को दूर करते हैं भगवान। ग्रहण के समान नुकीली चीज़ों का उपयोग इसलिए करने को मना करते हैं कि देखिए, इस आप स्क्रीन में देख रहे होंगे कि जो गर्भवती स्त्रियां नुकीले या धारदार चीज़ों का उपयोग करती हैं तो जो उनका बच्चा होता है पेट में, उसमें इफ़ेक्ट पड़ता है। वो कहीं ना कहीं वो उसके जो शरीर का अंग होता है कहीं ना कहीं कटा फटा या कुछ भी हो सकता है, वो पूरी तरीके से पूर्ण नहीं होता है। इसलिए ग्रहण के समय में सिलाई, बुनाई, कढ़ाई कोई भी चीज़, सब्जी कटिंग, चॉपिंग वगैरह सब कुछ मना हो जाता है, कैंची वगैरह सब चलाना मना हो जाता है, यहाँ तक कि पत्तियाँ वगैरह तोड़ना भी मना हो जाता है। तो आप इन चीज़ों को ध्यान दें और जब ग्रहण ख़त्म हो जाए तब आप स्नान करके पूरे घर में झाड़ू लगा के स्नान करके गंगा का जल छिड़कें और उसके बाद में जो भी खाना है आप फिर खा सकते हैं और भगवान की आरती पूजा कर सकते हैं। आपको मैंने जो बताया है उसको बहुत फॉलो करेंगी तो आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। अब मैं बताती हूँ कि ये ग्रहण बाहर किन देशों में पाया जा रहा था। देखिए, ये Chandra grahan उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग, दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी भाग, चीन और जापान में भी उपछाया के रूप में दिखाई देगा। तो आप लोगों को जो भी आप अगर विदेश के लोग देख रहे हैं जो अमेरिका वगैरह में हैं तो प्लीज़ इन चीज़ों को फॉलो करें। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं।
और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि और लोगों को भी जानकारी मिले। जय माता।